दोस्तों अगर आप भी एक एयरटेल यूजर हैं और आप जानना चाहते हैं कि आप अपने एयरटेल सिम का डाटा किस तरह से चेक कर सकते हैं, यानी कि पर डे की जो आपकी एमबी मिलती है वो कितनी बची हुई है, कितनी खर्च हो चुकी है, यानी कि अपना इंटरनेट बैलेंस अगर आप चेक करना चाहते हैं तो उसको किस तरह से कर सकते हैं, इसी के बारे में आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। वैसे तो आपको पता है कि अगर आप एयरटेल thanks application को इंस्टॉल कर लेते हैं तो उसमें जाके आप आसानी से अपना डाटा वगैरह चेक कर सकते हैं, लेकिन आपके पास अगर मेमोरी कम है यानी कि आपका स्टोरेज कम है और अगर आपने एयरटेल my thanks application को यहाँ पे इंस्टॉल नहीं कर रखा है और आप बिना एप्लीकेशन के पता करना चाहते हैं कि आपका MB कितना बचा है और आपका प्लान के बारे में पूरी डिटेल आप जानना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियोज अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने एयरटेल my thanks application को इंस्टॉल नहीं किया हुआ है, बिना ऐप के आप अपना डाटा MB यानी कि इंटरनेट बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको अपने डायलर पैड में जाना है। डायलर पैड में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है दोस्तों *121#। यहाँ पर आप देख सकते हैं *121# आपको यहाँ पे कोड डालना है और अपनी एयरटेल की सिम से आपको इस कोड को यहाँ पे डायल कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसको डायल कर देता हूँ। जैसे ही डायल करेंगे इस तरह का पॉपअप आएगा, इसको ओके कर दीजिए। कुछ सेकंड आपको वेट करना है, कुछ ही सेकंड के बाद आपको यहाँ पे एक और पॉपअप शो होगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पॉपअप यहाँ पे आ चुका है। अब इसके बाद में यहाँ पे आपको काफ़ी तरह के ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। आपको अपना यहाँ पे MB check करना है तो इसके लिए यहाँ पे आपको 2 लिखना है, यानी कि 2 सिलेक्ट करना है और फिर से सेंड कर देना है। जैसे फिर से सेंड करेंगे आपके सामने एक और पॉपअप आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बैलेंस, वैलिडिटी वगैरह, करंट पैक इन्फो। यहाँ पे करंट पैक इन्फो को यहाँ से सिलेक्ट करना है तो हम यहाँ पे 1 डालेंगे, यानी कि 1 टाइप करेंगे और फिर से सेंड कर देंगे। फिर से सेंड करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे फिर से सेंड करेंगे तो आपके डाटा पैक की पूरी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कितना MB अभी आप यहाँ पे खर्च कर चुके हैं, कितना आपका MB यहाँ पे आज का बचा हुआ है, पूरी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके एयरटेल की सिम में इंटरनेट डाटा कितना बचा हुआ है, आप इंटरनेट बैलेंस यानी कि डाटा MB check करना चाहते हैं तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप बहुत आसानी से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियोज अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।